पांच दिन तक खाई ये एक चीज आपको कभी नहीं आएगा हाडड है, कभी नहीं होगी नसों की ब्लोकेश, कभी नहीं होगा खून में बुरा कोलोस्टोर और आपकी सिर से लेकर पैर तक की हर ब्लोकनस भी खुल जाएगी, नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे काम के बारे में बताएंगे, यदि आप इस काम को हर रोज सुवे खाले पेट करते ही, तो दोस्तों कभी भी आपको जीवन में इन दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना बड़ेगा। दोस्तों आपके खून में इस bad cholesterol की समस्या आपको नहीं होगी जिसके करणा आपके heart में blockage हो जाती है और आपको heart attack का सामना करना मरता है दोस्तों आपके सरीर में सिर से लेकर पैड तक 80 से चोटी तक यदि कहीं कोई भी blockness है तो वो भी दोस्तों खुल जाएगी आपके सरीर की नसों की कमजोरी का इलाज हो जाएगा आपके सरीर की हरत रहें की blockness खुल जाएगी और आपको जिंदगी में कभी ना तो heart blockage की समस्या होगी और ना ही आपको heart attack आएगा और बस आपने करना क्या है बस एक काम हर रोज करना है दोस्तों इस नुस्खे को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो आप नमबर देख रहे हैं उस नमबर पर call करके अपने घर पर ही दवा मंगासते हैं और इन बीमारीों का घर बैटे ही इलाज कर सकते हैं दोस्तों हम बताएंगे तो आपको दो का लेकिन आप इन दोनों में से कोई भी एक काम कर लेते हैं तब आपको सेम फाइदे ही मिलेंगे और इस ज़र्या आपको दोनों कर लेते हैं और आपके सरीर को बहुत त्रहें की बीमारियों से बचा देगा दोस्तो आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती को भी बढ़ाने का काम करेगा इतना चमतकारी है नुफका और आपने इसको हरो सुबेख खाली बेट सेवन करना है दोस्तो पहली जो चीज है वो है दोस्तो जो दो कामों में जो पहली चीज है वो है दोस्तो अरजुन की चाल का हरो सुबेख खाली बेट हरो सेवन करना है और दोस्तो यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको जिंदगी में कभी हार्ट अटेक नहीं आएगा आपके खून के गाड़ा होने या खून में गंदगी की समस्या आपको कभी नहीं आएगी यानि ये समस्या आपकी दूर हो जाएगी इस अरजुन की चाल की सेवन से और आपने अरजुन की चाल का सेवन कैसे करना है आप अरजुन की छाल का सेवन या तो ऐसे ही पाउडर बना कर इसका आदा चमच आप सुबह खाली पे टले सकते हैं पानी के साथ हलके गुनगुने गरम पानी के से या फिर आप इसका काड़ा बना कर इसका सेवन कर सकते हैं और उसमें भी आप आदा चमच अरजुन की छाल के लिजी और एक चुटके डालचीनी का मलाईए आप ऐसे भी फाकी लेनी की बिली हैं और यदि आप अरजुन की छाल का काड़ा बनाना चाहते हैं तब भी आप इसी तरह से कीजी, उसमें आप काड़े में एक चमच अरसुन की चाल लिजी और एक चुट के डाल चनी पाज़ा लीजी उसका काड़ा बना कर देजी, यानि दोनों तरीके में से आप किसी भी तरीके से इसका सेवन करसके हैं अरसुन की चाल का आप जो दूसरी बात है वो है दोस्तो लोकी का जूस आपने हर रोज लोकी का जूस किना है और लोकी का जूस कैसे पिना है जब भी लोकी का मुसमाई आपने ये काम जरूर करना है उसमें आपने क्या करना है दोस्तो जब भी आप लोकी का जूस निकालें तो उसके साथ में चार से पांच पते तुलसी के मिला लें, थोड़ी सी काली मिर्च डालना चाहें डाल सकते हैं दोस्तों आप उसमें, उससे आपको और उल्टे चमतकारी फाइदें लेंगें, और एक नीबो भी मिला लें, इस तरह से आप लोकी का जूस पियें, आप इन दोनों में से कोई भ जाल का काड़ा पीजे, या आप हरोज लोकी की जूसी का सेवन कीजे, जब भी लोकी का मुसम आता है, तो दोस्तों आपको जीवन में कभी खून में बुरे कोलस्टोल की समस्या नहीं होगी, खून आपका गाड़ा नहीं होगा, दोस्तों खून में गंदगी नहीं होगी, दोस्तों आपको कभी भी नसों की ब्लोकेज नहीं होगी स्रीर में कहीं कोई नस ब्लोक नहीं होगी हार्ट ब्लोकेज नहीं आएगी हार्ट अटेक नहीं आएगा और यदि आप दोनों काम कर लेते हैं तब दोस्तों आपके स्रीर की गंदगी भी साप हो जाएगी, आपको लिवर की बीमारी नहीं लगी, किड़नी की समस्या आपको नहीं होगी, आपका पाचंधन तर मजबूत बनाएगा, आपको पेट में गैस, कबच, एसडिटी की समस्या नहीं होगी, जिससे आप हरत रहें आप भी इन दोनों मेंसे कोई भी एक नुस्खे का आज से ही सेवन करना सुरू कर दीजी, और अपने सरीर को बेलकुल निरोगी बना दीजी, अपने सरीर को हर तरहें की बीमारी से बचा लीजी, तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी तो प्लीज लाइक और सेर जरूर कीजी, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी, और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है उसको भी दबा दीजी, ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नौटिट के सन आते रहें, धन्यवाद प्लीजमी कीत ISMGE का लाइक रवारी साथ जेल के साथ अशेम अश्शक्राइब यामत्य कीत एड बात्सक्राइबर secular के साथ लाइको प्लीजर के या जो प्के साथ और रहें, गषा प्लीजर üzे आते एक्तूमारी के साथ बात्सक्त कीजlen उ tasting